महिला आईपीएल के लिए आज एक बड़ा दिन है। महिला एडिशन के लिए आज टीमों की नीलामी लगाई जाएगी। बीसीसीआई पहली बार महिला आईपीएल होस्ट करने जा रहा है। पाँच आईपीएल टीमों को देश के टॉप कॉरपोरेट घराने जो हैं वो खरीदेंगे, जिनके लिए आज सत्रह कंपनियाँ बोली लगाएँगी। इस ऑक्शन का आयोजन मुंबई में किया जाएगा और पाँच टीमों के लिए पुरुष आईपीएल की सात टीमें भी बोली लगा रही हैं। इनमें Mumbai Indians, Kolkata Knight Riders, Sunriser Hyderabad, Rajasthan Royals, Punjab Kings, Delhi Capitals और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर शामिल हैं। इन टीमों के अलावा Adani Group, केपरी ग्लोबल और हल्दीराम group, टोरेंट pharma, अपोलो पाइप्स, Amrit Leela enterprises, Shriram group और sling shot 369 ventures private limited भी टीमों के ऑक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं। तो एक बड़ा दिन है। आपको यहाँ पर कुछ और जानकारियाँ यहाँ पर दे देते हैं कि किस तरह से आज एक बड़ा दिन होने जा रहा है महिला आईपीएल के लिए। बोली जो लगने जा रही है, सत्रह कंपनियाँ हैं जो बोली लगाएँगी और इन सत्रह कंपनियों में छह पुरुष आईपीएल टीमें जो हैं वो भी इसका मालिकाना हक खरीदना चाहती हैं। कई दूसरे बड़े ग्रुप भी मैदान में नजर आने वाले हैं, तो वो कौन-कौन से ग्रुप हैं उस पर भी एक बार नजर हम डाल लेते हैं। यहाँ पर अडानी ग्रुप है, हल्दीराम ग्रुप है, टोरेंट ग्रुप है, कैप्री ग्लोबल है, अपोलो पाइप्स, sling shot 369 venture, Amrit Leela enterprises, Shriram group. तो ये वो अलग से ग्रुप हैं जो दूसरे जो दावेदार हैं वो माने जा रहे हैं। इसके अलावा टीम लेने के लिए जो बेस प्राइस है उसके बारे में भी यहाँ पर हम बात करते हैं कि किस तरह से टीमों की जो नीलामी है वो होने जा रही है। कोई बेस प्राइस नहीं रखा गया है। बंद लिफाफे में इन ये जो कंपनीज हैं, जो फ्रेंचाइजी हैं, फ्रेंचाइजीज हैं, इन्हें अपनी बोली देनी होगी। दस सालों के लिए ये बोली लगाई जाएगी, यानी कि एक बार टीम अगर बिक जाती है तो वो दस सालों के लिए वहीं रहेगी। और यहाँ पर खिलाड़ी लेने के लिए हर टीम के पास 12 करोड़ रुपए दिए गए हैं। हर टीम खरीद सकेगी 12 से 18 प्लेयर, जबकि पुरुष टीमों से ये थोड़ा ज़्यादा भी है यहाँ पर। तो बीसीसीआई ने यहाँ पर 10 शहरों को भी चुना है जहाँ पर इन women ipl जो है उसके मैच का आयोजन किया जाएगा। और जो जानकारी वायकॉम 18 ने नौ सौ इक्यावन करोड़ में इसके मीडिया राइट्स खरीद लिए हैं और पाँच सालों के लिए ये राइट्स खरीदे हैं। और हमारे साथ जुड़ रही है हमारी साथी रिका रॉय, जो लगातार स्पोर्ट्स को बहुत लंबे वक्त से कवर कर रही हैं। रिका, बहुत बड़ा दिन है आज क्रिकेट के लिए, क्या कुछ जानकारी इस वक्त निकल कर आ रही है?
जी बिल्कुल अदिति, बहुत बड़ा दिन है ये महिला क्रिकेट के लिए। आ, वैसे महिला क्रिकेट जगत इस दिन के लिए पिछले तीन साल से इंतजार कर रहे थे, क्योंकि जितने सारे हमारे बड़े खिलाड़ी हैं वो बिग बैश या फिर हंड्रेड्स में तरह तरह के जगह में वो खेलते हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट, और और वो अपने देश के टी ट्वेंटी टूर्नामेंट के लिए इंतज़ार कर रहे थे। और आज वो दिन है जब पाँच टीमें खरीदा जाएगा बीसीसीआई से, और उसकी उसके लिए तैयारी शुरू हो चुकी है मुंबई के एक पाँच सितारा होटल में। ये सीक्रेट बिड्स है, बिड्स बीसीसीआई को दिया जाएगा और थोड़ी देर में बिड्स को बीसीसीआई के सदस्य खोलेंगे। और अदिति, एक दिलचस्प बात यह है कि हर एक जो बिडर है वो दो, तीन, चार सिटीज़ के लिए बिड कर सकते हैं, लेकिन जिन सिटी, जिस सिटी के लिए उन्होंने सबसे ज़्यादा बिड किया है वही सिटी उनको मिलेगा। अगर दो सिटी के लिए टाई होता है, यानी कि अगर दो बिडर्स एक सिटी के लिए एक ही अमाउंट बिड किए हैं जो कि हाईएस्ट बिड है, तो वहां पे एक टाई ब्रेकर होगा। कैसा टाई ब्रेकर होगा वो बीसीसीआई डिसाइड करने वाले हैं ऑन the table. लेकिन कुल मिलाकर मैं आपको कह सकती हूँ कि सत्रह बिडर्स है आज टेक्निकल बिड्स, टेक्निकल क्वालिफिकेशन के बाद सत्रह बिडर्स है जो कि वहां पे बिडिंग प्रोसेस में शामिल होंगे। और बीसीसीआई ने दस शहरों का ऐलान किया है, उन दस शहरों के लिए टीमें खरीदा जा, जाएगा आज। और पांच आईपीएल टीम होगी। तीन मार्च से इस एडिशन ऑफ आईपीएल शुरू होगा, तीन से लगभग पच्चीस मार्च होगा। हालांकि अभी तक शेड्यूल नहीं आया है। इसके बाद प्रोसेस होगा प्लेयर्स खरीदने का। हर एक टीम प्लेयर ऑक्शन के थ्रू प्लेयर्स खरीदेंगे। जैसे कि आपने दर्शकों को कहा कि बारह करोड़ रुपए का पर्स एक आ, हर एक टीम को मिलेगा प्लेयर्स खरीदने के लिए। बारह से अठारह प्लेयर वो खरीद सकते हैं। लेकिन आज today is the first step जब टीमें खरीदा जाएगा और टीम्स खरीदने के बाद ही हमें पता चलेगा कि ऑक्शन प्रोसेस कैसे होगा।
बिल्कुल रेखा, आपने कई महिला खिलाड़ियों से बातचीत भी की होगी, अब तक जो वो महसूस कर रहे थे, क्योंकि पुरुष क्रिकेट को जिस तरह से देखा गया और विमेन क्रिकेट को जिस तरह से देखा गया उसमें बहुत अंतर रहा हमेशा। जितना इंपॉर्टेंस उन्हें दिया गया उतना महिला क्रिकेट को कभी नहीं दिया गया। तो इस कदम को किस तरह से देख रहे हैं, क्योंकि अब हमने देखा है कि जो आ, उन्हें उनकी जो सैलरी है, उन्हें जो अमाउंट मिलेगा वो भी पुरुषों के बराबर कर दिया है बीसीसीआई ने, तो वो भी एक बहुत बड़ा कदम रहा।
जी, मैच फीस बरोबर कर दिया गया है।
जी।
देखिए, ये महिला क्रिकेट की एक बहुत बड़ी कामयाबी है और ये इसका श्रेय महिला क्रिकेटर्स को जाता है, क्योंकि पिछले कुछ सालों से, मैं कहूँगी दो हज़ार सत्रह से, जिस ब्रांड ऑफ क्रिकेट उन्होंने खेला है, जिस तरह से उन्होंने दर्शकों को एंटरटेन किया है, वो देखते हुए बीसीसीआई ने आज मजबूर हुआ है ये फैसला लेने का। क्योंकि पहले जो बीसीसीआई के कमिटीज रहा है उनका कुछ विमेंस क्रिकेट में खास खास दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन महिलाओं ने दिखाया है कि वो स्टेडियम भर सकते हैं, वो अस्सी हजार से ज़्यादा दर्शक स्टेडियम में ला सकते हैं, टीवी ऑडियंसेस को रुझा सकते हैं। और ये देखते हुए अब बीसीसीआई इस फैसले में आया है, this is the right time, ये सही मौका है आईपीएल लॉन्च करने का। और ये सही मौका इसलिए भी है, मतलब जो बीसीसीआई ने तय किया है ये सही मौका है, और बीसीसीआई को जो मीडिया राइट्स डील मिला है नौ हजार इक्यावन करोड़ रुपए, जो कि आपने दर्शकों को कहा, उससे ये बात साफ हो जाता है that this is the right moment, this is the right time.
जी। बिल्कुल।
और इसके लिए महिला खिलाड़ी बहुत टाइम से इंतजार कर रहे थे और उन्होंने जिस तरह के जिस तरह से क्रिकेट को बढ़ाया है, खासकर जो नई पीढ़ी है, जैसे उन्होंने क्रिकेट खेला है, अब अंडर 19 वर्ल्ड कप चल रहा है, इसके बाद महिलाओं के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा और इन दोनों टूर्नामेंट में भारत फेवरेट है।
बिल्कुल, और जिस तरह से हम बात कर रहे थे, जो परफॉर्मेंस की आप बात कर रही है, यहाँ पर अगर हम इस बिडिंग की बात की जाए, सत्रह कंपनियाँ जो बोली लगाने जा रही हैं, इसमें कई दूसरे बड़े ग्रुप्स भी हैं, उनके बारे में भी अगर आप थोड़ी जानकारी दें हमें रीका, जिसमें कि हल्दीराम ग्रुप भी आ रहा है, टोरेंट ग्रुप भी आ रहा है, कैपरी आ रहा है, अडानी ग्रुप आ रहा है।
जी, और मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बता दूं, मैनचेस्टर यूनाइटेड के जो ग्लेजर फैमिली है वो भी तैंतीस कंपनियों में थे, लेकिन टेक्निकल बिड्स के बाद उनका नाम अभी नहीं है। लेकिन अडानी ग्रुप पिछले बार भी जब मेंस आईपीएल टीम की बोली लगाई गई थी, उन्होंने तब भी बोली लगाया था, लेकिन उनको टीम मिला नहीं। अहमदाबाद टीम मिलते मिलते उनको मिला नहीं आखिरकार। हल्दीराम, टोरेंट ग्रुप, केपरी ग्लोबल, ये सब न्यू कमर्स है, ये पहले आईपीएल यूनिवर्स में नहीं थे, लेकिन सब अब देखिए इस ये एक ऐसा मौका है कि विमेंस क्रिकेट और विमेंस स्पोर्ट्स पर कई कॉरपोरेट्स का नज़र बनी हुई है, क्योंकि अगर आप ओलंपिक खेलों में भी देखेंगे तो महिलाएँ पुरुषों से ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रही है।
जी।
और एक ये ये एक समय है जबकि आईओसी, आईसीसी सारे जो संस्थान है वो इक्विटी, जेंडर इक्विटी के बारे में, जेंडर इक्विटी के बारे में बात कर रहे हैं, महिलाओं के खेलों को आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं। तो खास तो खास बात यह है कि अभी जो वक्त है इसमें बहुत सारे कॉरपोरेट्स महिला क्रिकेट, महिला महिला स्पोर्ट्स के साथ, महिला खेलों के साथ जुड़ना चाहते हैं, और वही आपको अब आज ऑक्शन के दौरान देखने को मिला है कि बहुत सारे ग्रुप्स जो कि खेलों में जो खेलों में दिलचस्पी रखते हैं, अब महिला क्रिकेट को बढ़ाने के लिए आगे आए हैं।
जी। बिल्कुल, तो रीका, अब ये मान लिया जाए कि बीसीसीआई जिस तरह से अभी तक डोमिनेट कर रही थी, उसका ये जो सिलसिला है ये आगे भी जारी रहने वाला है, क्योंकि अच्छी खासी कमाई उससे इस women ipl से होने जा रही है।
बिल्कुल, और क्योंकि बेस प्राइस नहीं है किसी भी टीम का, इस वक्त हम नहीं बता सकते हैं, इस वक्त हम नहीं प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि एक टीम का क्या वैल्यू होगा, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जो माहौल है देख के कि मुंबई इंडियन जो कि सबसे महँगी फ्रेंचाइज थी पहले सीजन में, अभी सबसे सबसे महँगी फ्रेंचाइज है, शायद मुंबई इंडियन के आसपास आ, सबसे एक्सपेंसिव टीम का वैल्यू रहे।
बिल्कुल रीका, और एक चीज़ है, हम देख रहे थे कि जब आईपीएल का फॉर्मेट आया था तब बहुत सारे क्वेश्चन उठाए गए थे कि ये सही है कि नहीं है, लेकिन अब जिस तरह से सीज़न चल रहे हैं बहुत सारे नए टैलेंट्स जो हैं वो सामने निकल कर आते हैं। ऐसे में महिलाओं के लिए भी एक ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी के तौर पर रहेगा, नए नए खिलाड़ी जो हैं वो सामने आएंगे और हमें भी एक बेहतरीन क्रिकेट देखने को मिलेगा।
देखिए आदित्य, बीसीसीआई ने साफ तौर पे कहा है कि जिनको फ्रेंचाइजेस बेचा जाएगा उनसे ये गारंटी ली जाएगी कि वो महिला क्रिकेट को, महिला क्रिकेट सिर्फ टॉप लेवल महिला खिलाड़ी नहीं बल्कि डोमेस्टिक स्ट्रक्चर, बल्कि डेवलपमेंट क्रिकेट पर ध्यान देंगे, महिला क्रिकेट को डेवलप करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप करेंगे। उनसे ये गारंटी ली जाएगी। सिर्फ टीम दे दिया हो गया ऐसा नहीं है, बल्कि बहुत सारे प्रोसेसेस है इस ऑक्शन में और इन पर बीसीसीआई के नज़र बना रहेगा इन इन पांचों टीम्स पे। और ऐसा नहीं है कि पांच टीम पांच टीम बेचकर ही बीसीसीआई रुक जाएगा, शायद आगे चल के ये आईपीएल को बढ़ाया, वुमेन्स आईपीएल को बढ़ाया जाएगा और टीम्स भी इसके साथ जुड़ेंगे। लेकिन बीसीसीआई का एजेंडा ये भी है कि इनके जरिए, आईपीएल के जरिए विमेंस क्रिकेट को बढ़ावा देना, ताकि लड़कों का जैसे हुआ है थ्रू आईपीएल बहुत सारे नए टैलेंट्स उभर के आए हैं।
जी।
अब विश्व क्रिकेट में अब India number one ODI team है, नंबर वन टी ट्वेंटी टीम है मेंस टीम में। विमेंस क्रिकेट को भी बीसीसीआई मानते हैं कि ऐसे ही आईपीएल के जरिए बढ़ावा मिलेगा।
ये भी बताइए रिका कि इस टाइम महिला क्रिकेटर्स जो हैं वो कैसा फील कर रही हैं, क्योंकि ये women ipl की खबर तो सामने आ ही चुकी थी, तो उनके मन में क्या कुछ चल रहा है, उनसे अगर आपकी बात हुई हो किसी से?
देखिए, इस वक्त वुमेन्स टीम, दोनों टीमें अंडर 19 टीम और सीनियर टीम, दोनों टीमें साउथ अफ्रीका में हैं। लेकिन जो ट्वीट्स हम देख रहे हैं उनसे इससे साफ जाहिर है कि बहुत एक्साइटेड है, सबकी निगाहें टिकी हुई है आज टीवी पर, और जैसे ही खबरें आएंगी शायद उन उनके अलग-अलग खेमे में सेलिब्रेशन शुरू हो जाएगा।
जी।